हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आरती, स्वागत है आपका मेरी किचन में। राधे राधे फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं Tasty सा नाश्ता। इसमें बिल्कुल भी तेल नहीं अंदर जाता है और बहुत ही Tasty लग, बनकर तैयार होती है। आप इसे मैदे की कचौरियाँ भी कह सकते हैं और Tasty नाश्ता भी कह सकते हैं। स्कूल में भी बच्चों को लंच टाइम में भी दे सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है एक कटोरी मैदा। अब इसमें मैं थोड़ा सा ऑयल डालूंगी। बिल्कुल मेरे तरीके से बनाएंगे फ्रेंड्स तो ये बहुत ही Tasty बनके तैयार होता है, कुरकुरी होती है। इसके लिए मैंने इसमें डाला है तीन छोटे चम्मच ऑयल डाला है। आप घी डाल सकते हैं, रिफाइंड डाल सकते हैं, जो भी डालना चाहें वो डाल सकते हैं। और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। जब इसका हल्का हल्का सा डोसा बनने लगेगा तो हल्का हल्का पानी डाल के, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम एक टाइट डो लगाएंगे। इसका टाइट गूँथेंगे बिल्कुल इसे पूरी के आटे की तरह। देखिए डो बन के तैयार हो गया है फ्रेंड्स। अब इसे पाँच मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। अब एक कढ़ाई में आधा चमचा तेल लेंगे, उसमें थोड़ी सी राई डालेंगे, थोड़ा सा जीरा डालेंगे, आधा चम्मच आधा चम्मच दोनों, और एक कटी हुई इसमें प्याज डालेंगे, एक कटी हुई इसमें हरी मिर्च डालेंगे फ्रेंड्स। और अब इसे अच्छे से भून लेंगे, हल्का हल्का सुनहरा होने तक इसे भूनेंगे। और जब ये भुन जाएगा अच्छे से तो हम इसमें तीन उबले हुए मैश करे हुए आलू डालेंगे। अब आलू में हम डालेंगे धनिया पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच इसमें हम अमचूर पाउडर डालेंगे फ्रेंड्स। थोड़ा सी लाल मिर्च डालेंगे, तीखा ज़्यादा रखना चाहते हैं तो आधा चम्मच, नहीं तो थोड़ी आधा चम्मच से भी कम। हल्दी डालेंगे आधा चम्मच, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे, स्वाद के अनुसार, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड, ये अच्छे से मिक्स हो गया है और अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब डो को हल्का सा सॉफ्ट करेंगे और छोटी छोटी लोइयां बनाएंगे। जितनी हम एक रोटी बनाते हैं उतनी ही छोटी लोइयां लेनी है, ज़्यादा बड़ी लोई नहीं लेनी है। इसके लिए सारी लोइयां बना के एक साथ तैयार कर लेंगे, बस इतनी ही लेनी है। सारी लोइयां बना के मैंने एक साथ तैयार कर ली है। अब फ्रेंड्स हम इसको बेल लेंगे, बिल्कुल पतली, बिल्कुल रोटी से भी ज़्यादा पतला इसे बेलना है। और अब हम इस पर घी लगाएं, रिफाइंड लगाएं, जो भी लगाएं, जो भी आप लगाना चाहें। घी लगाएं तो बहुत ही और भी कुरकुरा बन के तैयार होता है। और फिर हल्का हल्का छलनी से एक चम्मच मैदा डाल के इस पर छानते हुए छान देंगे, हल्का हल्का लगाएंगे मैदा। अब इसे फोल्ड करेंगे इसी तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ फ्रेंड्स। और फिर से इस पर घी लगाएंगे या ऑयल लगाएंगे। एक बार फिर से इस पर मैदे मैदे को छिड़केंगे हम थोड़ा थोड़ा छलनी की मदद से, और इसी तरह से फोल्ड करेंगे। फिर हल्का हल्का सा इसे बेल लेंगे फ्रेंड्स, बिल्कुल इसी तरीके से। और ये बहुत ही क्रिस्पी क्रिस्पी और बहुत ही Tasty बनके तैयार होती है और बहुत ही अच्छी लगती है। और कुछ भी बाहर से नहीं लाना है और कुछ नया हो जाता है। नए तरीके से बनाने से ये होता है कि कुछ नया सा हो जाता है, जो भी खाए तारीफ़ करे। एक लेडीज़ को यही सबसे बड़ी बात होती है कि वो इतनी मेहनत करे या कुछ भी बनाए, नया बनाए और उसकी सब घर में तारीफ़ करें, तो इससे अच्छा क्या होता है। अब एक धागा लेंगे फ्रेंड्स और उससे आराम से ये कट जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है, आराम से काट लेंगे इसे। दो लोइयां बनके तैयार हो गई हैं। देखिए अंदर से बिल्कुल लेयर तैयार हो गई है। अब इसे बेल लेंगे।
Samosa Kachori खाने के बहुत शौकीन हैं आप तो आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है, बहुत ही Tasty बन के तैयार होती है। आप Samosa Kachori खाना भूल जाएंगे, इतना Tasty लगती है ये। अब इसमें हम आलू को फिल कर लेंगे और अच्छे से इसे बंद करेंगे। कचौरी को जो हम बना रहे हैं ये नाश्ता, इसे अच्छे से बंद करेंगे और बिल्कुल भी इसे बेलना नहीं है, दबाना नहीं है ज़्यादा, और गरम गरम हॉट तेल में बिल्कुल इसे फ्राई करेंगे। और फिर जब तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, एक स्टेज ऐसी आती है कि तेल हाई फ्लेम पर होता है तो बहुत गर्म हो जाता है, तो फिर मीडियम कर देंगे, जिससे कि कचौरियाँ अंदर तक सिकें, कच्ची ना रहें बिल्कुल भी। इसी तरह उलटते पलटते इन्हें सेक लेंगे, अच्छे से फ्राई करेंगे फ्रेंड्स। रेसिपी पसंद आए तो फ्रेंड्स प्लीज़ मुझे Like, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। बेल आइकन को दबाइए जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब देखिए ये फ्राई हो गई है, निकाल लेंगे एक एक करके सारी कचौरी इसमें से निकाल लेंगे। ये बिल्कुल Tasty नाश्ता बनके तैयार हो गया। चाहे आप इसे चाय के साथ खाएं, सॉस के साथ खाएं, जैसे भी खाएं, बहुत Tasty लगता है। वीडियो पूरी देखने के लिए देखने के लिए Thank You For Watching friends. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friends.